अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप सब ये बात जानते हैं कि वक्त हमारी लाइफ में कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस वक्त की पिक्चर बनाई जाए। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक नया प्रोजेक्ट जिसमें हम pure H T M L, C S S और JavaScript का इस्तेमाल करते हुए एक वॉल क्लॉक बनाएंगे। आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हो, आपको कहीं पर यहाँ पर कहीं जो है वॉल क्लॉक की पिक्चर दिख रही होगी। तो इसको हम बनाएंगे pure H T M L, C S S और JavaScript का इस्तेमाल करते हुए। अगर आपको JavaScript नहीं आती, कोई दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, तो वैसे भी JavaScript इसमें बहुत ज़्यादा कम यूज़ हुई हुई है। अगर आपको दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आइडिया है तो आप इजीली कर लोगे। आपको फंक्शंस पता होना चाहिए क्या होते हैं, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए और H T M L और C S S का भी थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कि H T M L में हमारे पास टैग्स क्या होते हैं, पैराग्राफ का टैग हो गया और डिफ का टैग हो गया, ठीक है, ये थोड़े बहुत टैग्स आपको पता होने चाहिए। और C S S में भी आपको थोड़ा बहुत सिंटैक्स का आइडिया होना चाहिए, पता होना चाहिए कि प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं C S S में, अलग अलग किस्म की प्रॉपर्टीज़ हम लगा सकते हैं, जैसे कलर की प्रॉपर्टी हो गई, बैकग्राउंड की प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो अगर किसी को नहीं पता तो मैं उसे बता दूं कि H T M L, C S S और JavaScript से हम वेबसाइट्स के फ्रंट एंड इंटरफेसेस बनाते हैं। तो फिर चलें हम शुरू करते हैं, बगैर टाइम इसके हम अपनी स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो हम आ गए अपनी स्क्रीन की तरफ और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एटम सॉफ्टवेयर जो है वो डाउनलोडेड है। यहाँ पर मैं अपनी H T M L की कोडिंग करूँगा और मुझे क्लॉक की पिक्चर भी चाहिए जो कि मैंने नेट से डाउनलोड करके यहाँ पर रखी है। ये ध्यान रहे कि इस क्लॉक का जो फॉर्मेट है वो पी एन जी होना चाहिए। इस इमेज की और तमाम कोड की मैं आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप वहाँ से ईज़िली डाउनलोड कर सकते हो। अब हमने क्या करना है कि हमने नया फ़ोल्डर बनाना है। मैंने राइट क्लिक किया और न्यू पे गया और फिर फ़ोल्डर पे मैंने क्लिक किया और इस फ़ोल्डर का नाम मैं रख रहा हूँ क्लॉक। हमारी जितनी भी फाइल्स रहेंगी H T M L, C S S की वो इसी फ़ोल्डर में रहेगी। मैं क्लॉक को ड्रैग करके इस फ़ोल्डर में डाल रहा हूँ क्योंकि ये तमाम फाइल्स हमारी इसी फ़ोल्डर में रहने वाली हैं। अब हम अपना एटम ओपन करेंगे। बहुत से लोग जो हैं वो H T M L की कोडिंग वी एस कोड पर प्रेफर करते हैं और बहुत से सबलाइम टेक्स्ट पर भी करते हैं, क्योंकि मैं शुरू से एटम यूज़ करता हुआ आ रहा हूँ तो मेरे लिए ज़्यादा कंफर्टेबल है, वरना आपकी मर्ज़ी आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। मैं आपको एटम की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा डाउनलोड करने की। सबसे पहले हम यहाँ पर फ़ाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम एक न्यू फ़ाइल बना देंगे। अब हमें इस फाइल को सेव करना है। मैं जाऊँगा दोबारा फ़ाइल पे और यहाँ पर सेव एज़ करूँगा। मेरा फ़ोल्डर यहाँ ऑलरेडी ओपन हुआ हुआ है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ ओपन करके। मैं जाऊँगा डेस्कटॉप पे और यहाँ पर जो है मैं क्लॉक का अपना फ़ोल्डर ढूंढूंगा और यहाँ पर मैं इसका नाम रख रहा हूँ index dot H T M L.
डॉट HTML की एक्सटेंशन आपने देना लाजमी है, वरना ये as an H T M L document save नहीं होगा। इसको सेव कर देंगे हम। इसके बाद मैं एक C S S file create करूँगा। मैं जाऊँगा फ़ाइल पे और इसके बाद न्यू फ़ाइल और इसके बाद यहाँ इसको सेव करूँगा मैं, ठीक है। उसी फोल्डर में सेव करनी है, ठीक है। और इसके बाद मैं इसका जो नाम है वो दे रहा हूँ style dot C S S, और CSS के एक्सटेंशन देना ज़रूरी है, तभी as a C S S file save होगी। इसके बाद लास्ट फाइल हमारे पास है JAVASCRIPT की। मैंने किया न्यू फाइल और इसे मैं सेव कर रहा हूँ उसी फोल्डर में और इसका नाम मैं रख रहा हूँ app dot J S. J S का एक्सटेंशन देना अगेन ज़रूरी है, वरना ये as a JavaScript file जो है वो सेव नहीं होगी। तो फाइनली हमारी तीन फाइल्स रेडी हैं। जे एस की फ़ाइल में फंक्शनैलिटी आएगी, CSS की फ़ाइल में स्टाइलिंग आएगी और फाइनली HTML की फ़ाइल में हमारे पास स्ट्रक्चर आएगा पूरी वेबसाइट का। तो हम अपनी कोडिंग स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ लिखूँगा HTML और मेरा जो है जनरल स्ट्रक्चर जो है HTML का वो मेरे पास डिस्प्ले हो चुका है। अच्छा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारे पास HTML का ओपनिंग टैग है और यहाँ नीचे क्लोजिंग टैग है, फिर हेड का ओपनिंग टैग और हेड का क्लोजिंग टैग और फिर बॉडी का ओपनिंग टैग और बॉडी का क्लोजिंग टैग। और मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सब पता होगा। इसके बाद हेड टैग के अंदर हम एक लिंक का टैग लगाएंगे और इस लिंक के टैग में हमारी जो स्टाइल शीट है style dot C S S की फ़ाइल उसको लिंक करेंगे। एच आर ई एफ के एट्रीब्यूट के अंदर हम लिखेंगे style dot C S S, हमारी फ़ाइल का नाम, यहाँ पर जो ऊपर ये वाली फ़ाइल है ना, इस फाइल का नाम, ठीक है। इसके बाद हम अपनी जे एस की फ़ाइल लिंक करेंगे। हेड टैग के अंदर मैं यहाँ पर जो है एक स्क्रिप्ट का टैग लगाऊंगा। सॉरी ये वाला टैग नहीं, वेट अ मिनट, मैं मिटा दूँ ये वाला, वेट, ओके, मैं लिखूँगा यहाँ पर एस आर सी सोर्स और मेरे पास आ जाएगा स्क्रिप्ट का टैग, ठीक है। तो यहाँ पर सोर्स के अंदर जो है मैं लिखूँगा ऐप डॉट जे एस, ठीक है, ताकि मेरी जो जे एस की फ़ाइल है वो यहाँ HTML की फ़ाइल से कनेक्ट हो जाए। इसके बाद हमारे पास बॉडी का टैग आ जाएगा, ठीक है। बॉडी का टैग के अंदर हमारे पास वो कंटेंट आएगा जो हमारे वेब ब्राउज़र पे डिस्प्ले होगा। बॉडी के टैग के अंदर मैं एक डिव का टैग लगाऊंगा। डिव आपको पता होगा एक कंटेनर होता है। इस क्लास के एट्रीब्यूट को हटा के मैं यहाँ पर एक आईडी का एट्रीब्यूट दे रहा हूँ और उस आईडी के एट्रीब्यूट में मैं वैल्यू दे रहा हूँ क्लॉक कंटेनर। क्लास और आईडी में डिफरेंस ये होता है कि आईडी हर एलिमेंट की यूनिक होती है, जबकि एक क्लास एक से ज़्यादा एलिमेंट्स पर अप्लाई की जा सकती है। अच्छा, इस डिव के कंटेनर के अंदर मैंने एक और कंटेनर बनाया है और यहाँ पर भी मैं क्लास का एट्रीब्यूट हटाऊंगा और एक आईडी का एट्रीब्यूट लिखूंगा और इसके अंदर मैं वैल्यू दे रहा हूँ आवर। और इसी क्लॉक कंटेनर के अंदर मैं मज़ीद दो और डिव्स बनाऊँगा और जो सेकंड वाला है उसका मैं आईडी रख रहा हूँ मिनट और जो लास्ट वाला है उसकी आईडी मैं रख रहा हूँ सेकंड, ठीक है। तो हमने एक बड़े क्लॉक कंटेनर में तीन मज़ीद छोटे डिव्स बनाए हैं। अब हम इन्हें स्टाइलिंग प्रोवाइड करेंगे हमारी CSS की फ़ाइल में। तो चलते हैं हमारी CSS file की तरफ और यहाँ सबसे पहले हम हमारे एक एट्रीब्यूट को टारगेट करेंगे, क्लॉक कंटेनर। आप HTML की फ़ाइल में देख सकते हो क्लॉक कंटेनर हमारे पास एक यूनिक एट्रीब्यूट है, ठीक है। इसे हम टारगेट करेंगे। आईडी का आपको पता है किस तरह से टारगेट करते हैं, हम एक हैश लगाते हैं और यहाँ लिखते हैं क्लॉक कंटेनर, ठीक है। अब हम इसमें तमाम अपनी CSS properties define करेंगे।
और सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बैकग्राउंड इमेज लगा रहा हूँ, मैंने प्रॉपर्टी लगाई और वही इमेज जो मैंने आपको शुरू में दिखाई थी क्लॉक की, मैं यहाँ पर लिखूँगा यूआरएल और इस यूआरएल के अंदर हम अपनी इमेज का नाम देंगे। इमेज का नाम देखने के लिए आपने अपने वापस फोल्डर में जाना है जहाँ इमेज सेव है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज का नाम क्लॉक है, तो हम वहाँ यूआरएल के अंदर भी क्लॉक लिखेंगे। अच्छा, आपने ये ध्यान रखना है, ये जो क्लॉक की इमेज है ये इस क्लॉक के फोल्डर के अंदर ही होनी चाहिए, वरना ये डिस्प्ले नहीं होगी। इसके बाद हम इस पर राइट क्लिक करेंगे और इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और इसकी फ़ाइल का जो है टाइप देख लेंगे। ये एक पीएनजी इमेज है, हमें डाउनलोड ही पीएनजी इमेज करनी है। इसके बाद हम यहाँ नाम दे देंगे क्लॉक डॉट पी एन जी, ठीक है। और इसके बाद हम इस फाइल को सेव करेंगे, कंट्रोल प्लस एस प्रेस करें सेव करने के लिए। इसके बाद इसको क्लोज़ करें और फोल्डर ओपन करें और इंडेक्स नाम की फ़ाइल है जो कि क्रोम पे ओपन होगी, इसको ओपन कर लें। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ कोई भी इमेज डिस्प्ले नहीं हुई है। ये इसलिए डिस्प्ले नहीं हुई है क्योंकि हमने इसकी विड्थ और हाइट नहीं दी है इमेज की। तो हम इमेज की हाइट देते हैं 40 व्यू पोर्ट विड्थ, ठीक है, वेट, और इसके बाद हम देते हैं इमेज की विड्थ और वो भी हम देंगे 40 व्यू पोर्ट विड्थ। फिर हम कंट्रोल एस प्रेस करेंगे और पेज को रीलोड करेंगे। देख सकते हैं हमारी इमेज डिस्प्ले हो चुकी है, लेकिन डुप्लीकेट इमेजेस आ रही हैं यहाँ पे। इस डुप्लीकेट इमेजेस को रिमूव करने के लिए हम एक प्रॉपर्टी लगाएंगे बैकग्राउंड रिपीट की और यहाँ पर लिख देंगे नो रिपीट। तो हमारी जो इमेज है वो रिपीट नहीं होगी। देख सकते हैं डुप्लीकेट इमेजेस जो है रिमूव हो चुकी हैं। अब अब आप यहाँ देख सकते हो क्रोम पे हमारी इमेज जो है सेंटर में नहीं, हमें इसको सेंटर में करना है। तो सेंटर में करने के लिए हम एक प्रॉपर्टी लगाएंगे मार्जिन और उसकी जो वैल्यू है वो हम दे देंगे ऑटो, ठीक है। हम फिर कंट्रोल एस प्रेस करेंगे और उसको रिलोड करेंगे। देख सकते हैं बीच में आ चुकी है हमारी इमेज। अच्छा, हम दोबारा से जो है अपने क्रोम पे आते हैं और मैं इस इमेज को जूम आउट करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरी इमेज छोटी होती जा रही है बहुत, और मैं बहुत ज़्यादा जूम इन करूँगा तो मेरी इमेज जो है वो साइड से जो है कट रही है। हम राइट क्लिक करते हैं और इंस्पेक्ट पे जाएंगे। यहाँ हमारा तमाम HTML का सोर्स कोड हमें दिखेगा और मोबाइल व्यू पे भी हम अपनी वेबसाइट को देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर आप रिस्पॉन्सिव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप जितने भी मोबाइल फ़ोन्स हैं, पिक्सल हो गया या आईफोन हो गया या गैलेक्सी फोल्ड हो गया, ठीक है, तो अलग-अलग मोबाइल के उस पर या टैबलेट के आप फॉर्मेट पे अपना जो है वेबसाइट चेक कर सकते हैं कि उस पर कैसी दिखेगी। तो आप देख रहे हो हमारी इमेज कटी हुई दिख रही है बहुत ज़्यादा, एक प्रॉपर क्लॉक नहीं दिख रही है, तो इसे हमें सेट करना है। तो इसे सेट करने के लिए जो है हम दोबारा से अपने आइटम पे आएंगे और यहाँ पर हम एक प्रॉपर्टी लिखेंगे बैकग्राउंड साइज़ की, ठीक है। हमने लिखा बैकग्राउंड साइज़, ठीक है, और इसको हम दे देंगे हंड्रेड परसेंट। इसके बाद मैं इसे सेव करूँगा और हम अपने ब्राउज़र पे आ जाएंगे और मैं इसे रीलोड करूँगा तो आप देख सकते हो कितनी परफेक्टली ये दिख रही है। मैं इसे थोड़ा सा जूम इन और जूम आउट भी करूँगा, कितनी परफेक्टली दिख रही है, कोई छोटी बड़ी नहीं हो रही, कोई साइड से ये कट भी नहीं रही है। और इसको अलग-अलग मोबाइल के फॉर्मेट्स पे चेक कर लूँगा, ये बिल्कुल परफेक्टली शो हो रही है हमारी क्लॉक।
इसके बाद मैं अपने आइटम पे आऊँगा और यहाँ पर मैं एक और प्रॉपर्टी दे दूँगा पोजीशन की और इसकी पोजीशन में दे दूँगा रिलेटिव, ठीक है। इसके बाद हम अपनी HTML की फ़ाइल में आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास आवर है, मिनट है और सेकंड है। अब मैं इन तीनों को CSS file में टारगेट करूँगा और इन तीनों को जो है मैं कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज़ असाइन करूँगा, ठीक है। मैंने लिखा hash tag hour comma hash tag minute और कॉमा हैश टैग सेकेंड। हमें अपनी नीडल्स बनानी है आवर, मिनट और सेकंड की, तो उनका जो बैकग्राउंड कलर होगा वो आपके पास होगा ब्लैक, ठीक है। इसके बाद एक और प्रॉपर्टी मैंने देता हूँ जो कि हमारे पास बॉर्डर रेडियस, ठीक है। मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ अभी, ठीक है। बॉर्डर रेडियस मैं दूंगा आपके पास टेन पिक्सल्स, ठीक है। इसके बाद जो है फाइनली मैं इसे दे दूंगा पोजीशन एब्सोल्यूट, ठीक है, पोजीशन और एब्सोल्यूट। ये तीनों प्रॉपर्टीज़ कॉमन है। इसके बाद मैं जाऊंगा, इसे सेव करने के बाद मैं अपने ब्राउज़र में जाऊंगा, रीलोड करूंगा तो आप देख सकते हो कुछ भी डिस्प्ले नहीं हुआ। इसीलिए डिस्प्ले नहीं हुआ क्योंकि मैंने अभी तक इनकी विद हाइट कुछ भी नहीं बताया, बस मैंने बैकग्राउंड बता दिया, तो विद हाइट बताना पड़ेगा मुझे। तो मैंने आर को अलग से टारगेट किया और इसकी विद हाइट मैं दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि इसकी नीडल जो है वो डिस्प्ले हो जाए। इसकी विद मैंने दे दी वन पॉइंट एट परसेंट और इसकी हाइट मैं दे रहा हूँ ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। ये आवर की बिल्कुल अलग प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है। तो अब हम इसे सेव करते हैं, कंट्रोल प्लस एस प्रेस करेंगे और हम अपने वेब ब्राउज़र पे जाएंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी नीडल जो है आ चुकी है आवर की। अच्छा, जो ये नीडल हमारे पास ऊपर से थोड़ी सी कर्व हुई है ना, ये हमारे पास हुई है बॉर्डर रेडियस की वजह से, ठीक है। अगर आपने इसको ऊपर से थोड़ा सा स्क्वायर बनाना है तो आप फिर बॉर्डर रेडियस को जो है यहाँ से थोड़ा सा हटा दें, ठीक है। तो आपके पास जो नीडल है वो ऊपर से थोड़ी सी स्क्वायर हो जाएगी। ये देख सकते हैं थोड़ी सी स्क्वायर हो चुकी है। अब हम दोबारा से जो है यहाँ बॉर्डर रेडियस लगा देते हैं। अच्छा, मुझे अपनी आर की नीडल को थोड़ा सा जो है खिसकाना है। कहाँ खिसकाना है? थोड़ा सा वो जो ब्लैक कलर का डॉट है ना, उसके ऊपर लेके आना है सेंटर में, ठीक है। तो उसके लिए मैं आर में कुछ प्रॉपर्टीज़ लगा रहा हूँ टॉप और लेफ़्ट की। मैं टॉप यहाँ दे रहा हूँ ट्वेंटी फाइव परसेंट। अच्छा, मैंने यहाँ पोजीशन एब्सोल्यूट ऊपर दिया हुआ है, इसी वजह से टॉप लेफ़्ट और राइट वगैरह जो है वर्क करेगा। आप देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे आ गया है, मुझे थोड़ा सा और इसको खिसकाना है, तो मैं इसके लिए लिखूँगा, मैं लेफ़्ट की प्रॉपर्टी दूंगा और इसमें मैं वैल्यू दे देता हूँ forty eight point eight five percent. तो अब हम इसे सेव करते हैं और हम क्रोम पे आते हैं और मैं इसे रीलोड करूँगा। देख सकते हैं आप, अब ये अपनी प्रॉपर पोजीशन पे जो है आ चुका है। टॉप लेफ़्ट राइट बॉटम इन सब की जो वैल्यूज़ हैं वो हमारे पास एक्स और वाई एक्सिस के कॉन्सेप्ट पर जो है वर्क करती हैं। अच्छा जी, अब तक हमने अपनी आर की नीडल बनाई, अब हम अपनी मिनट की नीडल बनाएंगे और इसके लिए इसकी अलग प्रॉपर्टीज़ देंगे। मैं ऊपर से ये कॉपी करता हूँ और यहाँ पर जो है पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ से टॉप और लेफ़्ट जो है वो हटाता हूँ और इसकी विड्थ जो है मैं दे देता हूँ मिनट नीडल की वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। और यहाँ पर हाइट मैं दे देता हूँ थर्टी परसेंट, ठीक है। मैं इसे रेंडर करूँगा, आप देख सकते हैं मेरी मिनट की नीडल आ चुकी है। अब इसे पोजीशन करूँगा मैं वही टॉप और लेफ़्ट लगा के, ठीक है।
अच्छा, इसके बाद इसकी जो टॉप की जो हमारे पास वैल्यू होगी वो हमारे पास होगी 19%, ठीक है। मैं इसे रेंडर करता हूँ और आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे आ गया है, ठीक है। अब इसे थोड़ा सा इस तरफ लेके जाना है तो इसके लिए हम लेफ़्ट की प्रॉपर्टी लगाएंगे और इसमें मैं वैल्यू दे रहा हूँ 48.9%, ठीक है। हम इसे रेंडर करते हैं, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अपनी सेंटर की पोजीशन पे आ गया है, लेकिन ये दोनों नीडल्स एक दूसरे पे ओवरलैप कर रही हैं, ठीक है। अब हम फाइनली अपनी सेकंड की भी बना ही लेते हैं नीडल, ठीक है। तो सेकंड को टारगेट करेंगे हम हैशटैग सेकंड और फिर इसके जो ब्रैकेट्स में हम वही कॉपी पेस्ट करते हैं, ठीक है। और इसकी जो विड्थ है वो हम देंगे वन परसेंट और इसकी हाइट फोर्टी परसेंट। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसकी नीडल आ चुकी है हमारे पास। इसको ज़रा पोजीशन कर देते हैं, टॉप पे हम दे देते हैं नाइन परसेंट और लेफ़्ट पे हम दे देते हैं forty nine point two five percent. इसको हम रेंडर करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि तीनों जो नीडल्स हैं वो अपनी पोजीशन पे आ गई, तीनों एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रही हैं। चलें अब हम अपनी नीडल्स को थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बनाते हैं। हम इसमें ओपेसिटी की प्रॉपर्टी लगाएंगे तीनों में, ठीक है। ओपेसिटी से क्या होगा आपके पास कि हमारी जो नीडल का जो कलर है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो ओपेसिटी हम इसमें करें ज़ीरो पॉइंट एट और मिनट में भी ज़ीरो पॉइंट एट और सेकंड में भी जो हम कर देते हैं ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है। तो हम इसे सेव करते हैं, ठीक है, और इसको हम रिलोड करते हैं तो आप देख सकते हैं इनका कलर जो है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो गया है। अभी एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रही हैं, जब ये घूमेंगी ना तब इनका कलर आपको ट्रांसपेरेंट होता हुआ अच्छी तरह से दिखाई देगा। अच्छा, ये हो गई हमारी CSS की फ़ाइल कंप्लीट फाइनली, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपनी JS की फ़ाइल में। इसे थोड़ा सा असेंबल कर लें और फिर हम क्लिक करते हैं अपने JS की फ़ाइल पे। अब यहाँ हम लिखेंगे अपना तमाम कोड JAVASCRIPT का। छोटा सा कोड है, बस एक ही फंक्शन बनाना है। उस फंक्शन का नाम है हमारे पास सेट इंटरवल। मैं लिखता हूँ इंटरवल और मेरे पास आ चुका है ये, ठीक है। अच्छा, सेट इंटरवल का मतलब ये है कि हमारी जो नीडल्स हैं उनको घुमाते जाओ हर थाउजेंड मिली सेकेंड्स बाद, ठीक है। तो मैं टेन की जगह थाउजेंड लिख दूंगा क्योंकि thousand milli seconds is equals to one second. अच्छा, अब हम एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। अगर आपने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पढ़ी है तो आपको पता होगा ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं। डी एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और मैं लेना चाहता हूँ D is equals to new date, ठीक है। यहाँ पर डेट हमारे पास एक क्लास है, ठीक है। इसके बाद मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसमें मैं ऑब्जेक्ट को यूज़ करते हुए फंक्शन को कॉल करूँगा उस क्लास में से डी डॉट गेट आवर्स, जिसमें गेट आवर्स एक फंक्शन है जो कि डेट क्लास में मौजूद है, उसे मैं कॉल कर रहा हूँ। इसके बाद मैं एम टाइम बनाऊँगा और डी डॉट गेट मिनट्स ले लूँगा, ठीक है।
ये भी एक फंक्शन है गेट मिनट्स, ठीक है। इसके बाद मैं फाइनली एस टाइम बनाऊंगा, नीचे कॉपी पेस्ट कर दूँगा एस टाइम और D dot get seconds. First method यहाँ आवर्स को गेट कर लेगा, सेकंड मेथड मिनट्स को और थर्ड मेथड सेकंड्स को। अच्छा, मैंने अब आवर हैंड की रोटेशन की कैलकुलेशन करनी है। मैंने पहले से कैलकुलेशन करके रखी हुई है, मैं बस डायरेक्ट यहाँ फार्मूला लिख रहा हूँ। मैंने एच रोटेशन के नाम से एक वेरिएबल बनाया जिसमें मैं रख रहा हूँ thirty multiply by H time plus M time और उसको डिवाइड कर रहा हूँ मैं टू से। इसके बाद मैं बना रहा हूँ एम रोटेशन के लिए, यानी मिनट हैंड की रोटेशन के लिए कैलकुलेशन। उसको मैंने किया six multiply by M time और फिर सेकंड हैंड की रोटेशन कर रहे हैं हम लोग और उसके लिए कैलकुलेशन है six multiply by S time. इसके बाद हम JAVASCRIPT में CSS यूज़ करेंगे क्योंकि मुझे अपनी नीडल्स को रोटेट करवाना है। मैंने प्रॉपर्टी यूज़ किया ट्रांसफॉर्म की, R dot style dot transform, यहाँ बैकटिक्स लगाएंगे हम, उसके अंदर मैं रोटेट करूँगा अपनी आर नीडल को, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा एच रोटेशन, ठीक है, और यहाँ डिग्री। सेम एज हम मिनट हैंड के लिए भी करेंगे, मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। मिनट हैंड के लिए करेंगे हम, यहाँ पर मैं इसको मिनट कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर भी एम रोटेशन हम कर देंगे, एम रोटेशन डिग्री से हम इसको रोटेट करवाएंगे। और सेम एज फिर हम सेकंड्स के लिए करेंगे, यहाँ मैं seconds dot style dot transform और यहाँ पर एस रोटेशन, एस रोटेशन की डिग्री से हम इसे मूव करवाएंगे। ये हमारे पास हो गई हमारा JAVASCRIPT का कोड। हम इसे रेंडर करते हैं। अच्छा, ये आप देख सकते हैं नीडल्स जो हैं बाय डिफ़ॉल्ट अपने सेंटर से रोटेट कर रही हैं, मुझे इन्हें बॉटम से रोटेट करवाना है। तो बॉटम से रोटेट करवाने के लिए मैं CSS में जाऊंगा और मैं यहाँ पर एक प्रॉपर्टी दे दूंगा आर मिनट और सेकंड के अंदर, तीनों को ये प्रॉपर्टी जाएगी, ठीक है, ट्रांसफॉर्म, ओरिजिन और बॉटम, ताकि ये जो नीडल्स हैं ये बॉटम से रोटेट करें। अब आप देख सकते हैं कितनी परफेक्टली हमारी क्लॉक जो है तैयार है और इस वक्त ये 12:43 AM हो रहे हैं and I am screen recording this. तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लॉक अच्छी लगी होगी। Thank you so much.
तो मैं उम्मीद करता हूँ आज जो हमने प्रोजेक्ट बनाया है, आज जो हमने वॉल क्लॉक बनाई है वो आप लोगों को पसंद आई होगी और इस तरह के मज़ीद इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इस playlist में मैं लाता रहूँगा। तो आपने करना कुछ नहीं, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और जिन जिन ने वेब एप्लीकेशन बनाना सीखनी है या कोई भी वेब पेज वगैरह बनाना सीखना है तो उससे आपने ये जो playlist है वो शेयर करनी है और लाइक करना है और बेल आइकन पे क्लिक करना है ताकि जो जो भी मैं वीडियो लाता रहूँ आप तक पहुँचती रहे। और अपना और अपने घर वालों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।